कल रात 12-1 बजे के करीब में Khabib Nurmagomedov का लाइव इंटरव्यू हुआ यूएफसी के साथ में। यूएफसी के ऑफिशियल चैनल पर यह इंटरव्यू दिखाया गया और इस इंटरव्यू में Khabib ने बचपन से लेकर अब तक इस्लाम के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। इस्लाम स्कूल में कैसा था वो बताया है, कैसे इस्लाम की और इसकी दोस्ती हुई ये बताई है। उसके अलावा Charles Oliveira को कैसे हराएगा ये बताया है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि Khabib ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में बचपन से लेकर अब तक सब कुछ बताया इस्लाम के बारे में और islam makhachev किस तरीके से हराने वाला है, ट्रेनिंग कैंप कैसा चल रहा है, छोटी से छोटी और मोटी से मोटी बातें बताई हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विप्लव सिंह है। अगर आप लोग हिंदी में देखना चाहते हैं यूएफसी की वीडियोस तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी को ये देरी किए हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंटरव्यूअर ने बोला कि islam makhachev का निकनेम जिंक है क्या, Z I N C, zinc. तो Khabib हंसने लग गया। Khabib बोला यार तुझे कैसे पता उसका निकनेम जिंक है, बचपन में उसका निकनेम जिंक हुआ करता था। तो फिर यहां पर जो इंटरव्यू ले रहा था उसने बोला कि कजीम शेरनोविच आप इसको जानते हो? तो Khabib ने कहा कि हाँ मैं बिल्कुल जानता हूं। देखो ये जो आदमी है कजीम शेरवानविच, ये उस स्कूल का हेड था जहां पर ये तीनों पढ़ते थे। फिर Khabib ने बताया कि हाँ वो हम तीनों को बहुत अच्छे से जानता है, मुझे, इस्लाम को और अबू बकर को, क्योंकि हम उसी स्कूल में पढ़ते थे, उनके स्कूल में, यानी कि उस आदमी का स्कूल था ये। उसने बताया कि क्या इस्लाम के बारे में आप हमें कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताएंगे। फिर उसके बाद बोला कि मैं इस्लाम को अर्ली चाइल्डहुड से जानता हूं, यानी कि वो मेरे से 3 साल छोटा है और मेरे से यंग है। और उसने बोला कि हम लोग इकट्ठे ट्रेन करते थे, हम स्कूल में इकट्ठे जाया करते थे, यानी कि इस्लाम और Khabib इकट्ठे स्कूल में जाया करते थे। और Khabib ने बताया कि हमारे घर के हमारे घर के आसपास, हमारे घर के यार्ड में एक वुशु का जिम हुआ करता था, जहां पर मेरे फादर मुझे और islam makhachev और अबू बकर को सिखाया करते थे उसी जगह पर। वहीं पर हमने वुशु इकट्ठा सीखा। ये अर्ली 2000 की बात है, अर्ली 2000 की, ठीक है। उस टाइम पर islam makhachev 10 से 11 साल का था। उसी टाइम से islam makhachev किसी भी कंपटीशन में हारना हेट करता था, कभी भी किसी भी कंपटीशन में हारना पसंद नहीं था। ये जो भी बोल रहा है ये Khabib बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूं। Whatever martial arts he competed he was successful. किसी भी मार्शल आर्ट के अंदर कंपीट किया इस्लाम ने, उसी के अंदर वो सक्सेसफुल हो गया।
फिर उस, फिर हबीब से पूछा गया कि पढ़ाई के अंदर इस्लाम कैसा था, पढ़ाई लिखाई में। उसने बोला कि मुझे नहीं पता पढ़ाई लिखाई में वो कैसा था, ठीक ही होगा, लेकिन मुझे इतना पता है कि वो ज़्यादा शरारती बच्चा नहीं था स्कूल में, क्योंकि अबू बकर जो था वो शरारती था, लेकिन ये इस्लाम शरारती नहीं था। अबू बकर और इस्लाम क्लासमेट थे, क्योंकि अबू बकर एक बार फेल हो गया था क्योंकि वो रहता था गांव में, फिर उसने शहर के स्कूल में नाम लिखवाया तो एक साल पीछे उसको लिखवाना पड़ा। तो इस्लाम और अबू बकर इकट्ठा पढ़ते थे, क्लासमेट थे, ठीक है। और अबू बकर ज़्यादा शरारती थे, ये शरारती नहीं था। फिर उसके बाद पूछा कि इस्लाम मखाचेव के बारे में कोई स्टोरी बता सकते हो आप? तो यहाँ पर हबीब ने दो स्टोरी बताई। उसने कहा कि दो फाइट ऐसी हैं जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूं। पहली फाइट है एक एमेचर टूर्नामेंट कीव में, और ख़ास बात यह है कि इस्लाम उस फाइट में हार गया था जो कीव में हुई थी वो टूर्नामेंट। इसलिए आ रहा था क्योंकि रेफरी ने गलत डिसीजन दे दिया था उसके खिलाफ। 135 एल बी एस की कैटेगरी में था वो, 135 पाउंड की में। लेकिन इस अमेचर हार के बाद इस्लाम मखाचेव टूटा नहीं। इस हार के बाद वो रशियन, यूरोपियन और कई जगह पर चैंपियन बना। तो ये बात दिखाती है कि ये इस्लाम मखाचेव कितना मेंटली फिट है, ये हबीब बोल रहा है। हबीब ने और फिर ये बोला कि हर एक सांबो टूर्नामेंट उसने जीता उसके बाद, हार के बाद, कीव के बाद। और उसने बोला कि यही मोमेंट किसी भी आदमी को मेक और ब्रेक करते हैं। फिर उसने कहा दूसरी फाइट जिसकी मैं बात कर रहा हूं वो है अनलकी फाइट यूएफसी की, जिसमें नॉकआउट हो गया था। कौन? इस्लाम मखाचेव। उसने कहा कि उस हार के बाद से अब सात साल हो चुके हैं, एक बार भी इस्लाम मखाचेव हारा नहीं है। तो यही यही दिखाती है ये चीज़ कि कितना मेंटली टफ है इस्लाम मखाचेव। वो सिर्फ जीतना नहीं पसंद करता, वो डोमिनेट करता है दूसरों को। फिर उसने कहा कि फिर उससे पूछा गया हबीब से कि क्या इस्लाम मखाचेव आपके फादर का सबसे फेवरेट स्टूडेंट था? तो उसने कहा कि देखिए वो डेफिनेटली टॉप थ्री में है। उन्होंने ये तो नहीं कहा कि नंबर वन, उन्होंने कहा टॉप थ्री में है। उसने कहा कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट और भी थे जो उनको बहुत पसंद थे, जैसे मैं हुआ खुद उनका लड़का। और इन बीस सालों में कई लोग आए हैं, कई लोग गए हैं, लेकिन मैं बस इतना आपको बता सकता हूं कि टॉप थ्री के अंदर तो वो बिल्कुल ही है, ये तो हंड्रेड परसेंट बात है। फिर उसने कहा कि मेरे फादर और मैं उसके वर्क एथिक और उसके डिसिप्लिन के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करते हैं और हमें ये बहुत पसंद है उसका। उसने कहा कि तुम बता सकते हो कि इस्लाम मखाचेव क्यों यूएफसी चैंपियन बनेगा, ये बात पूछी गई हबीब से। तो हबीब ने बोला कि चार्ल्स ओलिवेरा से ज़्यादा स्किल्ड है इस्लाम मखाचेव। और एक चीज़ और कही कि इस्लाम मखाचेव अपनी पीक पर है, यानी कि इस्लाम मखाचेव अभी तेईस, चौबीस, छब्बीस, सत्ताईस, यानी कि उन्होंने कहा कि इस एज ग्रुप के बीच में है, इसीलिए वो अपनी पावर के पोटेंशियल पर है। लेकिन इस्लाम मखाचेव के मुकाबले चार्ल्स ओलिवेरा बूढ़ा हो गया है। ये बात देखो उसने कही, मुझे तो नहीं लगता कि चार्ल्स ओलिवेरा बूढ़ा है, लेकिन चलो खैर उसकी बात है हबीब की। हबीब ने कहा कि वो तीस से ऊपर हो चुका है और जब तुम इकतीस बत्तीस के हो जाते हो तुम्हारे अंदर इतनी पावर नहीं रहती। मुझे नहीं पता ये हबीब ने क्यों कहा, लेकिन बिल्कुल ऐसा ही कहा, एक एक वर्ड यही है। उसने कहा कि अगर तुम्हें यूएफसी का चैंपियन बनना है तो तुम्हें मेंटली तो फिट होना ही पड़ेगा, मेंटली तो पीक पर होना ही पड़ेगा, लेकिन फिजिकली भी पीक पर होना पड़ेगा। चार्ल्स ओलिवेरा बेशक मेंटली पीक पर हो क्योंकि वो लगातार जीत रहा है, लेकिन फिजिकली पीक पर नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ इस्लाम मखाचेव फिजिकली और मेंटली दोनों पीक पर है। इसीलिए कई बार जब तुम ऐसे टाइम पर दोनों की फाइट करवाओगे तो इस्लाम ही जीतेगा। और, और लास्ट में उन्होंने कहा कि ओवरऑल इस्लाम बेटर है उससे हर एक चीज़ में। इसीलिए मैं कुछ जगहों पर तो थोड़ा दिक्कत मान रहा हूँ, थोड़ी मुझे चिंता है, वरना अगर वो चीज़ें नहीं हुई, थोड़ा बहुत भी केयरफुल रहा इस्लाम, तो इस्लाम मखाचेव बहुत ज़्यादा ईजिली हरा देगा किसको, चार्ल्स ओलिवेरा को। फिर उसके बाद ये पूछा कि आप मुझे बताओ कि बेल्ट जीतने के बाद, चार्ल्स ओलिवेरा को हराने के बाद इस्लाम मखाचेव क्या करेगा। तो यहां पर हबीब बोले कि देखो ये तो बेवकूफ़ी भरी बातें हैं, बेल्ट अभी जीती नहीं है तो उसके बाद हम कैसे ये बता दें कि बेल्ट जीत कर क्या करेगा। अभी Charles Oliveira pound for pound number two player है, उसके साथ इस्लाम की फाइट है, तो हमारा पूरा ध्यान अब पहले चार्ल्स को हराने पर है, उसके बाद ही हम आगे की सोचेंगे। तो ये पूरा इंटरव्यू था, इसमें बहुत सारी चीज़ें चार्ल्स ओलिवेरा के खिलाफ बताई, इस्लाम मखाचेव की प्रिपरेशन के बारे में बात की, किस तरीके से ये दोनों मिले, किस तरीके से हबीब ये सोचते हैं कि मेंटली और फिजिकली चार्ल्स ओलिवेरा से कहीं आगे हैं इस्लाम मखाचेव। तो ये पूरा का पूरा इंटरव्यू था, मैंने आपको ईजिली समझाने की कोशिश की। इस इंटरव्यू से कई बातें निकल कर आई हैं जिनके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा। कुछ बातों से मैं एग्री हूं, कुछ बातों से मैं एग्री नहीं हूं। आप किन बातों से एग्री है बताइए, किससे नहीं है मुझे बताइए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग फाइट हमें देखने को मिल सकती है। दोनों तरफ से ही एक दूसरे के खिलाफ माइंड गेम खेले जा रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलता हूँ, तब तक के लिए टेक केयर, ख्याल रखिए अपना, और वीडियोस कैसी लग रही है वो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियोस ऐसी ही आती रहेंगी। Thank you.